नमस्कार मैं दौला सुर्मा और आपका स्वागत है मारी आज की इस खबर में अयुद्या के महाराज परामहंस दास समाजवादी पार्टी के रास्टे मार्थ चीव स्वामी परसाद मुर्डे के बयानों से नराज है सबसे पहले आपको सुनाते की महाराज परामहंस दास ने क्या कहा महारज की सुदेश से आए आप अखलेश यादो के घर के बाहर आए समाजवादी पार्टी के नेता स्वामी परसाद मौर धर्मकरंफों को लेकर जाती विशेश को लेकर के लगातार जहरीए बोल बोल रहे हैं उनकी सिकायद करने के लिए सपा मुपिया मानी अतने स्यादों भी के पास मैं आया हूँ या तो यह छमा मागने या इनको पार्टी से निसकासित किया जाए और इसके सबसे ज्यादा नुक्सान सपा का ही हो रहा है क्योंकि स्वामी परसाद मौर अलग पार्टी बनाने के विचार में इस तरह की बयान बाती करना है जो सपा के सिकायद करना है और अगर हमारी बात नहीं सुनी गई तो फिर मैं कोर्ट जाँगा स्वामी मौर जी बहुझा नहीं नहीं ? आप लोग तो इतना सादूहों पर हमला तक हो गया इस्तितीी ऐसी बन गही ? जैसा कि आपने सुना प्रमसदास ने कहा कि स्वामी प्रसाद मौरे अपनी पार्टी बनाने मिला गई हैं। उन्होंने कहा कि स्वामी प्रसाद मौरे हिंदु धरम और गरंतों को लेकर लगातार गलत वयानवाजी कर रहे हैं। या तो वे अपने बेयानों पर समवा मांगें या फिर अख्लेस यदाब उनको पार्टी से निकाल दें। प्रमसदास ने चेताब ने दी कि अगर स्वामी प्रसाद मौरे को पार्टी से नहीं निकाला गया तो अंदूलन किया जाएगा। इससे पहले प्रमस्दास को अखिलेश से मिलने से रोक लिया गया था इस दोरान उनकी पुलिस से भी भेंस हुई वे अखिलेश यदव से मिलने की जिद पर अड़े थे बता दे कि स्वामी के बयान पर सज समाज बेहद नराज है बाचीत के दोरान महंत अमभुजानंद जी महराज ने स्वामी परसाद मौर्या को मूर्ख कहा उन्हें कहा कि स्वामी को अपना नाम मूर्ख परसाद मौर्या कर लेना चाहिए अगर उन्हें इसा नहीं किया तो वह बुरी तरह हार जाएंगे तो लगातार जो बयान बाजी यहां पर केसब माफ कीजिएगा स्वामी परसाद मौर्या करते हुए नजर आ रहे हैं उस पर तीखी जुवानी जंग चिट चुकी है तो देखा जाये तो अब इसको सियासी रंग भी दिया जाने लगा है जहां बीजेपी के भी कई परवक्त और नेता यहां पर इस बात का खंडन करते हुए नजर आ रहे है समाजवादी पार्टी के उपर चट चुके हैं और भी ऐसी कबर जाने के लिए दिखते रहे हमारे चैनल को धन्यवाद